हेलो बच्चों, तो कैसे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, आज जो है आप सभी का मानसिक योग्यता परीक्षा की क्लास जो है आज से शुरू हो गई है, ठीक है। मानसिक योग्यता वाली भी क्लास आज से ही मैं शुरू कर दिया हूँ। साथ साथ मैं तीनों क्लास लेके चलूंगा, ठीक है। Hindi का मैं ऑलरेडी दो वीडियो जो है अपलोड कर दिया हूँ, ठीक है। तो यदि आप नहीं देखें तो उसको आप देख लीजिए। आज से आपकी मानसिक योग्यता का जो सिलेबस है वो भी मैं शुरू कर दिया हूँ, ठीक है। आज जो है हम लोग पढ़ेंगे आज चित्र पूरक वाला चैप्टर, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। चित्र पूरक वाला जो चैप्टर है जिसके अंदर आपको त्रिभुज, ठीक है, जिसे हम ट्रायंगल बोलते हैं, त्रिभुज, वर्ग और वृत्त को पूरा करने वाला क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे। और ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, तो आप ध्यानपूर्वक एक एक क्वेश्चन को समझिएगा। और यदि आपको आंसर आ रहा होगा तो आप कमेंट्स बॉक्स में इसका जो है आंसर आप करिएगा, ठीक है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं मेरे प्यारे बच्चों। एक एक क्वेश्चन बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है आप सभी के लिए। देखिए पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पर आकृति दिया गया है, राइट। अब इसमें क्या करना होता है कि हमें जो है पूरा करना होता है, ठीक है। आकृति पूरक वाला ये जो प्रश्न है, ठीक, चित्र को पूरा करना है यहाँ पे। तो बताइएगा इसका सही आंसर क्या होगा। वैसे मैं आपको क्वेश्चन समझा दे रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों। यहाँ पर देखिए आपको ये जो दिख रहा है पार्ट, इसे ही हमें क्या करना है, पूरा करना है। और यहाँ पर ऑप्शन ए, बी, सी और डी दिया गया है, ठीक। अब इसमें जो है ये बताना है कि ये वाला जो एरिया जो खाली है ना, उसको कौन इसमें से चित्र जो है पुटअप करेगा अच्छे से, ठीक। तो यही चारों ऑप्शन में से हमें बताना है। तो यहां पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। देखिए ऑप्शन डी इसलिए आएगा कि ये जो इमेज है ना, इसको जब आप यहाँ पे रखोगे, ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से जब आप इसको रखोगे ना, पूरा का पूरा सीधा इसमें क्या हो जाएगा, बैठ जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी वाला हो जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखते हैं, दूसरे वाले क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा वाला भी क्वेश्चन काफी जबरदस्त है। अब यहाँ पर देखिए एक त्रिभुज की तरह दिया गया है। अब इस त्रिभुज में हमें बताना है कि इन चारों में से कौन सा आकृति इसे पूरा करेगी, ठीक है। मैं ऑलरेडी बताया कि इस, ये जो आज का चैप्टर है यह चित्र पूरक वाला चैप्टर मैं लिया हूं, तो इसमें केवल और केवल चित्र पूरा करने वाला ही आएगा क्वेश्चन, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए बच्चा यहाँ पे क्या है कि एक ये इस तरीके का बना हुआ है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये जो है बना हुआ है इस तरीके से।
अब इसमें पूरा करना है, तो जैसे ऑप्शन ए तो होगा ही नहीं क्योंकि ये बहुत बड़ा है, क्योंकि देख रहे हो ना इसके अंदर स्पेस बहुत छोटा सा है। बी भी नहीं होगा, डी भी नहीं होगा। अब हम लोग के पास क्या बच रहा है, सी वाला ऑप्शन बच रहा है, क्योंकि देखिए ये जितना छोटा ही निकला हुआ है ना, यहाँ पर हम इसको रखेंगे तो ये पूरा का पूरा इसे क्या करेगा, आराम से इसको भर देगा, ठीक है, चित्र को पूरा कर देगा। यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का सही आ, आ, जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी वाला हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखिए, यहाँ पे, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री को, यहाँ पर एक स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से स्क्वायर बना हुआ है मेरे प्यारे बच्चों, और इसी में हमें बताना है यहाँ पे कौन सा इमेज जो है पूरा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक पार्ट जैसे इसका निकालेंगे ना आप इस तरीके का यहाँ पर, तो डायरेक्ट ये ऑप्शन बी वाला एकदम से आके इसमें बैठ जाएगा, ठीक है। ये देख रहे हो आप, ये जो है आपका प्रश्न आकृति कुछ इस प्रकार से, और उत्तर आकृति आपको ये वाला आके फिट बैठेगा इसके अंदर, ठीक है। तो तीसरे का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, option number B is the right answer. चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर एक जो है सर्कल है, इसमें जो है दो बॉक्स की तरह यहाँ पर देखिए इसको ये दो पार्ट इसका निकाल दिया गया है, ठीक। अब देखिए इसमें जो है ऑप्शन ए तो होगा ही नहीं, क्योंकि देख रहे हो आप ये बहुत छोटा इस तरीके का है, बहुत ज्यादा इधर कटा हुआ है, ठीक है। और ऑप्शन बी, ऑप्शन बी जी हाँ बिल्कुल ऑप्शन बी जो है हो जाएगा, क्योंकि आप देखो डी वाला तो ऐसे ही नहीं होगा, इसको आप काट दो, क्योंकि इसमें देखो दो जो है यहाँ पर पार्ट पूरा करेगा, वैसा हमें इमेज लेना है, ठीक है। और ये सी वाला तो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो ऑप्शन बी जो है क्या होगा, ये करेक्ट एकदम इसके अंदर फिट बैठेगा, इस प्रकार से ये आपका इमेज कुछ हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए ऑप्शन बी वाला एकदम से हुप टू हुप इसको जाके पूरा कर देगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव।
बच्चों ये बुक है चक्षु प्रकाशन की, जो कि काफी बेस्ट बुक है। इस बुक की खास बात यह है कि इसमें 2014 से लेकर 2022 तक जो जो पेपर हुए उन सभी का हल प्रश्न पत्र देखने को मिलेगा और छह प्रैक्टिस सेट भी आपको फ्री में मिलेगा। तो देर किस बात की, जाइए DESCRIPTION बॉक्स में इसका लिंक मिलेगा, वहां से आप AMAZON- या फिर FLIPKART के माध्यम से आप इसे खरीद सकते हैं। और एक बात मैं और बता दूं, इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है जिसका कि लिंक आपको DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगा।
फाइव को देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर फाइव को देखेंगे मेरे प्यारे बच्चों। और ये देखिए ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन जो है jawahar navodaya vidyalaya के जो पेपर है हुआ है ना, उसमें ये पूछे गए प्रश्न है। ऐसा नहीं है कि ये उठा के मैं ऐसे ला दिए, ये प्रीवियस ईयर के सब पेपर का ही मैं इसमें कराऊंगा मेरे प्यारे बच्चों। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए, तो काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी इंपॉर्टेंट वाला, वाला है क्वेश्चन आप सभी के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, यहाँ पर क्या करना है कि ये एक जो स्क्वायर है इसे पूरा करने वाला इमेज देखिए, एकदम सेम सेम ऐसा इमेज आप ढूंढ लीजिए कि कौन सा इमेज आएगा तो वही इसका सही आंसर हो जाएगा। तो आप देखिए इसका सेम ये पूरा करेगा ना, यहाँ पर इस तरीके का इमेज आपको चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। देखिए ये वाला, तो ऐसा कुछ कौन सा दिख रहा है, ये दिख रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, एकदम सही सही इसके अंदर जो है फिट बैठ जाएगा। तो फाइव क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स वाला तो देखिए ये ए वाला तो होगा ही नहीं, बी वाला देखिए नीचे पार्ट है, नीचे यहाँ पर ओपन है ही नहीं, यहाँ पर तो ये साइड में खुला हुआ है। ये वाला ये ऑप्शन में देख लीजिए कौन सा चित्र है, तो हम देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। Question number seven, question number seven को देखिए मेरे प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर सेवन में यहाँ पर देखिए नीचे एक भाग कटा हुआ है, ठीक है, और एक ऊपर थोड़ा सा ये निकला हुआ है और फिर ये थोड़ा सा कटा हुआ है। तो ऐसा पार्ट हमको चाहिए जो कि इस इमेज को क्या करे, पूरा पूरा आराम से भर दे। तो ऐसा ही इमेज आपको उठाना है, ठीक है, आप याद रखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो है ना डी वाला देखिए, एकदम इसी तरह हुब टू हुब ऐसा ही एक इमेज लाकर रख दीजिए जो कि इसको आराम से क्या करेगा, फील कर जाएगा। देखिए ये जो बॉक्स की तरह बना हुआ है इसके अंदर ये वाला पार्ट चला जाएगा और ये देखिए ये जो पहले से निकला है इसके अंदर ये वाला आ जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर सेवन का वह हो जाएगा आपका डी वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे मेरे प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, यहां पर देखिए इसको जो है one two three four five, five part में ऑलरेडी बांट दिया गया है, ठीक है। अब यहां पे कौन सा ऑप्शन इसको पूरा करेगा, ठीक है, जहां पे ऐसे पार्ट को रखना है जो कि इसको पूरा का पूरा इस इमेज को कंप्लीट जो है भर दे, ठीक। तो आप देखिए यहाँ पे ऑलरेडी जो है one two three four five part में बांट दिया है। यहाँ पर एक सिक्स आ जाएगा, एक सेवन और एक एट, वन टू थ्री, यानी कि ये थ्री स्पेस वाला जो इमेज है ना वही इसको कवर करेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री जो है माफ करेगा, ऑप्शन नंबर इसका बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। Option number B is the right answer of this question, ठीक। तो आई होप कि ये वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। ऐसे ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पाने के लिए यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी का तैयारी इस चैनल के माध्यम से मैं बिल्कुल फ्री में कराने वाला हूं, बिना किसी चार्ज के, कोई चार्ज नहीं लगेगा मेरे प्यारे बच्चों। बस इस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब फटाफट कर लीजिए। और जो भी आपके डाउट होंगे वो कमेंट्स बॉक्स में जरूर करिएगा अपना प्रश्न को, मैं जरूर इसका जवाब दूंगा, ठीक है। तो आई होप कि वीडियो आप सभी को अच्छा लगा होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद दोस्तों।